दोस्तों विज्ञान कहता है के ब्रमान्ड या जीवन का निर्मान सवते यानि अपने आप हुआ है मतलब अगर विज्ञान की मानी जाये तो सरष्टिया ब्रमान्ड के निर्मान में भगवान की कोई भूमी का नहीं है असल में भगवान है या नहीं ये एक ऐसी बहस है जिसका कोई अंत नहीं है ना ही भगवान को परमानित किया जा सकता है और ना ही गलत साबित किया जा सकता है लेकिन दोस्तों कभी आप अपने घर के बाहर खड़े होकर अपने घर को देखना और जब आप अपने घर को देख रहे हों तो उस समय कोई आप से आकर कहे कि आपका घर किसी ने बनाया नहीं बलकि ये अपने आप बना है तो आप क्या कहेंगे निश्चिती आपका जवाब होगा कि आपका घर अपने आप नहीं बना बलकि इसे मिस्त्री और मजदूर यानि इनसानों ने मिलकर बनाया है अब सामने वाला बंदा कहे के भाई साबित करो कि इसे इनसानों ने बनाया है तो आप कैसे साबित करेंगे तो दोस्तों इसे साबित करने के लिए बस एक ही शब्द काफी है और वो शब्द है व्यवस्था यानि अरेंजमेंट दोस्तों व्यवस्थाएं कभी अपने आप नहीं बन सकती आपके घर की पहले नीम खोदी गई ताकि घर को मजबूती मिले फिर उसमें इटों और सर्यों का परियोग हुआ हर दिवार बिलकुल सीधी बनाई गई अंदर बाहर जाने के लिए दरवाजे हवा आने जाने के लिए खिड़किया बनाई गई चट के खुले हिसे पर लोहे क कि रेलिंग लगाई गई ताकि कोई छट से नीचे ना गिर जाए नीचे से उपर और उपर से नीचे जाने के लिए सीड़िया बनाई गई ये सब विवस्ता ही तो है अगर आपका घर अपने आप बनता तो निश्चित ही इतना विवस्तित नहीं होता क्योंकि तरफ देखिए क्या आपको इसमें कोई विवस्ता नहीं दिखती जब बच्चा पैदा होता है तो वो कुछ नहीं खा सकता तो सवते मां के स्थनों में दूद उतर आता है सिरफ इतना ही नहीं जो बच्चा अभी-अभी पैदा हुआ है तुरंत अपनी मा के सीने से लगते ही खुद बेखुद दूद पीने के लिए अपना मूद चलाने लग जाता है क्या यह कोई विवस्था नहीं है हम ओक्सिजन लेकर कार्बन डाय ओक्साइड छोड़ते हैं वही पेड कार्बन डाय ओक्साइड लेकर ओक्सिजन हमें देते हैं क्या यह कोई विवस्था नहीं है हमारी प्रत्वी 23 दिगरी पर जुकी हुई है जिससे मोसम बदल सकती गर प्रत्वी ने ये सब बनाया है उसे आप भगवान, अल्ला, गोड, वाहिगरू कुछ भी कह सकते हो ये आपकी मान्यता पर निर्भर करता है लेकिन दोस्तो फिर सवाल ये उठता है कि अगर भगवान ने हमें बनाया तो फिर भगवान को किसने बनाया भगवान कहां से आया तो दोस्तो इस सवाल का जवाब खोजने से पहले में आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ दोस्तो ये हमारी प्रत्वी है जिसका डायमीटर करीब 13,000 किलोमीटर है प्रत्वी से करीब 17 गुना बड़ा गरह नेप्चून है हमारे सोरमंडल का एक और गरह शनी हमारी प्रत् प्रत्वी समा सकती है इसके बाद आता है सूर्य ये हमारे सोरमंडल का तारा है और इसमें समा सकती है एक लाक तीस अजार प्रत्वी हैना हमारा सूर्य बहुत बड़ा लेकिन अगर आप सूर्य की तुलना सीरियस नामक तारे से करे तो आपको सूर्य भी छोटा दिखाई लेकिन सिरियस सबसे बड़ा तारा नहीं है उससे भी बड़ा है पोलक्स लेकिन बर्मान्ड में पोलक्स भी बड़ा तारा मौझूद है। परन्तु उससे भी बड़ा है एल्डे ब्रान और एल्डे ब्रान से भी बड़ा तारा है जिसका नाम राइजल रखा गया है लेकिन अन्त यहीं नहीं है दोस्तों राइजल से भी बड़ा तारा जो हाइपर जाइंट की शरेणी में आता है वो है पिश्टल स्टार और ये सिल और नजाने कितने ही अन्य अर्बो खर्बो तारे सिरफ हमारी आकाश गंगा में हैं। दोस्तों यह है हमारी आकाश गंगा मिलकी वे। यहां से आप देखोगे तो आपको अपनी प्रत्वी लाख गुणा जूम करने पर भी दिखाई नहीं देगी। पर दोस्तों अभी बात खतम नहीं होती। यह तो बस शुरुआत है। ऐसी ही नजाने कितनी ही आकाश गंगा जिनमें अर्बो खर्बो तारे सूरिय ग्रह सब समाए हुए हैं। इन सब से मिलकर बना है हमारा प्रहान। यह देखिए। यह है हमारा प्रहान। इतना बड़ा विशाल, अथा या आप जो भी कहें आपके शब्द कम पड़ जाएगी इसकी विशालता और विवस्ता को बया करने में। यह है हमारा प्रहान। फैर दोस्तों अब हम फिर से उसी बात पर आते हैं कि अगर भगवान ने हमें बनाया तो फिर भगवान को किस ने बनाया। तो दोस्तों इसका जवाब देना नामुम्किन है लेकिन फिर भी जवाब भड़ा सीधा है। दोस्तों अगर आप गधे को ये समझाओगे कि थोमस एडिसन ने बलब कैसे बनाया तो वो नहीं समझ पाएगा। अगर आप गधे को A, B, C, D सिखाओगे तो इन 26 अक्षरों क वो नहीं सीख पाएगा। ठीक वैसे ही इस ब्रमांड की विशालता और विवस्था के सामने हम गधे हैं। हम ये कभी नहीं समझ पाएगे कि भगवान क्या है और उसने स्रिष्टी की रचना क्यों की है। भले ही भगवान ने हमें सभी जीवों से जादा समझदार बनाया है लेकिन भगवान ने हमें इतनी समझदारी नहीं दी कि हम ब्रमांड के रहस्यों को सुलजा सके। खुद को गदा कहलवाने पर बुरा मत मानना दोस्तों पर सच कहूं मुझे तो ऐसा लगता है कि हम गदे से भी जादा गए गुजरे हैं क्योंकि हम भगवान को लेकर अरे भाई इस रष्टी में तेरी हैसियत ही क्या है एक किटाणू है तुम किटाणू तुझे क्या लगता कि जो पल भर में तुझे खाक में मिला सकता है उसे तेरी रक्षा की जरूरत है कोई कहता है यहां राम मंदिर बनेगा तो कोई कहता है नहीं यहां मस्जिद बनेग और तुम्हारी लड़ाई भी खत्म हो जाएगी, मुस्लिम हिंदूों को काफिर बोलते हैं और हज पर चले जाते हैं, हिंदू अल्ला को कोशते हैं और कावड लेने चले जाते हैं, हद है, मतलब हद है, तुम उसी की पूजा करते हो, उसी की फर्याद करते हो, और उसी को गा तुम लोगों ने ये नाम रखी हैं और फिर उनी नामों को लेकर दंगे करने लग जाते हो और खुद को गदे से जादा समझदार बतलाते हो भाई भगवान को ना तेरे मंदीर की जरूरत है ना तेरे मस्जित की ना तेरे गुर्दवारे की ना तेरे चर्च की ना उसे तेर कि अब बगवान खुश हो जाएगा नहीं भाई नहीं होगा बिलकुल नहीं होगा वो खुश तब होगा जब तु बगवान की पुजा करके उसी के बनाए मुसलमानों को नहीं कोशेगा या तु नमाज अदा करके उसी के बनाए हिंदूों को भी प्यार और सम्मान से देखे वो तब खुश होगा जब तू उसके हर माने जाने वाले सवरूप के सामने सर जुकाएगा वो तब खुश होगा फिर चाहे वो सवरूप अल्ला का हो चाहे भगवान का हो चाहे वाहे गुरू का हो चाहे गोड का हो क्योंकि भले ही वो सवरूप इनसानों की कल्पना हो लेकि है तो उस परमातमा को याद करने का जरिया ही दोस्तों जो लोग धरम के ठेकेदार बने बैठे हैं और मजहब के नाम पर दंगे करते हैं अगर मेरी इस वीडियो से उनमें से एक का भी हिर्दय प्रिवर्तन हो जाए तो मैं समझूँगा के मेरी इस वीडियो बनाने की मेहनत स सफल हो गई भाईयो अब भी समझ जाओ अब भी मोका है नहीं तो ये सवर मानने सकते है कि जिसके नाम पर तुम जगडा करते हो एक दिन जाना तो आखिर उसी के पास है कैसे जाओगे क्या मू लेकर जाओगे याद रखना मेरे भाईयो उसकी लाठी में आवाज नहीं होत यहीं रह जाएंगे सारे अकड किस बात की प्यारे अकड किस बात की प्यारे ये सर फिर भी जुकाना है सजनरे जूट मत बोलो खुदा के पास जाना है ना हाथी है ना घोडा है वहाँ पैदल ही जाना है सजनरे जूट मत बोलो खुदा के पास जाना है